Hello student, welcome back to another class. तो अभी हम स्टार्ट कर चुके हैं आपका नया बैच 2024-25 का, और हम सबसे पहले डिस्कस कर रहे हैं आपका Syllabus, क्योंकि अगर आपको Syllabus पता है कि जो भी सब्जेक्ट आपने लिया है उसके Syllabus अगर आपको पता है तो आप एक आइडिया लगा सकते हो क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, आप एक ऑर्गेनाइज तरीके से पढ़ाई कर सकते हो। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं BA 1st semester की Psychology का नया Syllabus क्या होने वाला है, क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है, किस तरह से पढ़नी है, वो सारा कुछ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है, आप अगर अलग सब्जेक्ट भी चूज कर चुके हैं तो वो सब्जेक्ट की वीडियोस भी जरूर देख लीजिएगा। आइए देखते हैं यूनिट नंबर 1 में हमको क्या पढ़ना है। सबसे पहले जानते हैं कि इस पूरे Syllabus का क्या नाम है, तो इसका नाम है बेसिक साइकोलॉजिकल प्रोसेस। मतलब साइकोलॉजिकल प्रोसेसेस जो भी हो रहे हैं वो साइकोलॉजिकल प्रोसेसेस का बेसिक क्या है। तो हमको फ़र्स्ट सेमेस्टर में बेसिक पढ़ना है, सेकंड सेमेस्टर में उससे धीरे-धीरे जो है बढ़ता रहेगा चीजें। तो पहले बेसिक समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यूनिट नंबर 1 में हमको Psychology का बेसिक समझना है कि what do you mean by Psychology, Psychology क्या है, Psychology का नेचर क्या है, Psychology में स्कोप क्या है, Psychology के एप्लीकेशंस क्या है, ये सारा कुछ हमको समझना है कि Psychology का ये सब चीजें है क्या। अब Psychology को लेकर के कई सारे अप्रोचेज हैं, तो Psychology को लेकर के अप्रोचेज क्या-क्या है। एक है आपका साइकोडायनेमिक अप्रोच, एक है आपका बिहेवियरिस्टिक अप्रोच, एक है आपका कॉग्निटिव अप्रोच, एक है आपका ह्यूमनिस्टिक अप्रोच, एक है आपका इंडिजीनियस अप्रोच जिसको इंडियन साइकोलॉजिकल, अ, अप्रोच भी कहते हैं, जिसका रेफरेंस आपको लेना है भगवत गीता से। तो ये सारा कुछ आपको यूनिट नंबर 1 में पढ़ना है। Psychology का बेसिक कॉन्सेप्ट समझना है। बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, नेचर, स्कोप, एप्लीकेशंस, अप्रोचेज, जिसमें psychodynamic, behaviouristic, cognitive, humanistic, indigenous reference आप भगवत गीता के हिसाब से इसको समझना है, इंडिजीनियस का जो है। तो ये बेसिकली आपका यूनिट नंबर 1 है। ओके, तो ये सब कुछ हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं जब हम क्लासेस में पढ़ रहे होंगे। अब बात करते हैं यूनिट नंबर सेकंड की। यूनिट नंबर सेकंड में आपको क्या पढ़ना है, इसमें पढ़ना है आपको बायोलॉजिकल बेसिस ऑफ बिहेवियर। मींस कि एक इंसान, एक ह्यूमन बीइंग जो बिहेवियर करता है उसका बायोलॉजिकल बेस क्या होता है। एक तो होता है कि हम चीजों, चीजें सीखते हैं, जो भी हमारे आसपास के लोग होते हैं उनसे हम कुछ ना कुछ चीजें सीखते हैं, कुछ, अ, अप्रोचेज होते हैं, लेकिन कुछ होती है जो हमारी बायोलॉजी में ही होती है। तो बायोलॉजिकल बेसिस क्या हो सकता है बिहेवियर का, तो इसमें आपको डिवीजन्स ऑफ नर्वस सिस्टम, हमारे, अ, माइंड का जो नर्वस सिस्टम है वो किस तरह से डिवाइडेड है, उसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग भी हमारा बिहेवियर होता है। आपका न्यूरल कंडीशंस पढ़ना है एंड, आ, सिनेप्टिक ट्रांसमिशन किस तरह से हुआ है, क्या सारी चीजें फिट है, अच्छे से है। Structure and functioning of the brain, brain का स्ट्रक्चर कैसा है, ब्रेन किस तरह से फंक्शन करता है, ये सारा कुछ समझना पड़ेगा आपको। जो है endocrine glands and their effects, endocrine glands क्या है और उनके इफेक्ट्स क्या हैं, ये सारा कुछ हमको डिस्कस करना है बायोलॉजिकल बेसिस ऑफ बिहेवियर में कि क्या हमारे माइंड में, हमारे मस्तिष्क, हमारा ब्रेन अच्छे तरीके से वर्क है, इसके न्यूरोमीटर्स जो हैं वो अच्छे तरीके से वर्क कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, कितने कनेक्टेड है, इसमें हमारा बायोलॉजिकल बेसिस, अ, डिफाइन होता है हमारे बिहेवियर का।
ओके, तो सेकंड यूनिट में हमको ये पढ़ना है। यूनिट नंबर थ्री में आपको क्या पढ़ना है? यूनिट नंबर थ्री में आपको पढ़ना है अटेंशन प्रोसेस के बारे में कि किस तरह से हमारा अटेंशन जाता है किसी चीज पे, हमारा फोकस किस चीज पे कैसे जाता है, उसके पीछे Psychology क्या है। तो अटेंशन प्रोसेस में आपको पढ़ना है selective and sustained attention. Selective और सस्टेन्ड अटेंशन क्या होता है, किस तरह से होता है, उसको समझना है। नेचर एंड डिटर्मिनेशंस क्या है इसके, परसेप्चुअल प्रोसेस क्या है, नेचर एंड डिटर्मिनेशंस क्या है ऑर्गेनाइजेशंस के, परसेप्चुअल ऑर्गेनाइजेशन क्या है, परसेप्चुअल इल्यूजन क्या है। तो ये सारी चीजें जो हम अटेंशन देकर के चीजों को समझते हैं ना, वो किस तरीके से वर्क करती है, ये आपको यूनिट नंबर थ्री में पढ़ना है। ओके, यूनिट नंबर फोर में आइए देखते हैं आपको क्या पढ़ना है। यूनिट नंबर फोर में आपको पढ़ना है लर्निंग्स के बारे में कि ह्यूमन माइंड सीखता कैसे है, हमारी लर्निंग्स किस तरह से होती हैं, उसके बारे में समझना है यूनिट नंबर फोर में। तो यूनिट नंबर फोर है लर्निंग। इसमें आपको क्लासिकल कंडीशनिंग के बारे में बात किया जाता है कि किस तरह से एक हमारी कंडीशनिंग कर दी जाती है किसी चीज को सीखने को लेकर के, उस हिसाब से हम सीखते रहते हैं। क्लासिकल कंडीशनिंग है। एक है आपका ऑपरेंट कंडीशनिंग, यानी कि कुछ स्पेशल कंडीशनिंग दी जाए, operant conditioning. Learning by insights, हम चीजों को करते करते सीखते हुए लर्निंग जो करते हैं, learning by insight. And observational learning, यानी कि देखते देखते हम किसी चीज को ऑब्जर्व करते हैं और उससे जो चीजें सीखते हैं उसको कहते हैं ऑब्जर्वेशनल लर्निंग। तो ये बेसिकली चार टाइप्स के बेसिक रूप से लर्निंग्स होते हैं जिसके बारे में आपको यूनिट नंबर फोर में पढ़ना है। डिटेल में समझेंगे जब हम यूनिट कंप्लीट करेंगे। यूनिट नंबर फाइव की बात अगर करें तो यूनिट नंबर फाइव में आपको पढ़ना है क्या, मेमोरी एंड फॉरगेटिंग, कि हमारा ब्रेन में हमारी जो मेमोरी है वो किस तरह से वर्क करती है, किस तरह से हम किसी चीज को भूल जाते हैं, कुछ चीजें हमें याद रह जाती है। ऐसा होता है ना हमारे ब्रेन में, समटाइम्स हमने पूरे दिन में बहुत कुछ चीजें की होती है बट कुछ कुछ चीजें ही हमें याद रहती हैं, बाकी हम भूल जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसमें आपको स्टेजेस ऑफ मेमोरी के बारे में पढ़ना है। जैसे स्टेजेस ऑफ मेमोरी होता है कि इनकोडिंग होता है, स्टोरेज होता है, फिर इस, इसका रिट्रीवल होता है। टाइप्स ऑफ मेमोरी होती है, कई टाइप्स की मेमोरी है, जैसे सेंसरी मेमोरी है जो हम अपने सेंसेज के थ्रू, अ, परसीव करते हैं। हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी है जो थोड़े टाइम के लिए हमें याद रहता है, लॉन्ग टर्म मेमोरी है जो हमें सालों सालों तक याद रहता है। तो ये टाइप्स ऑफ मेमोरी है। अब अगर हम फॉरगेटिंग की बात करें कि भूलने के बारे में बात करें तो डीके हो जाता है समटाइम्स चीजें और हम भूल जाते हैं। समटाइम्स जो है इंटरफेरेंस हो जाता है, कुछ हम ध्यान दे रहे हो तो उसमें इंटरफेरेंस हो गया, हम भूल गए। आप कुछ, अ, मे बी काउंट कर रहे हो, किसी ने इंटरफेयर कर दिया, आप भूल जाते हो उस चीज को। एंड, uh, कुछ हो सकता है, uh, क्यू डिपेंडेंट फॉरगेटिंग, जो किसी क्यू पर डिपेंडेंट हो, जो हो उस हिसाब से अगर कोई चीज हम भूल रहे हैं तो उसको कहते हैं क्यू डिपेंडेंट फॉरगेटिंग। तो यह है यूनिट नंबर फाइव जिसमें आपको मेमोरी एंड फॉरगेटिंग के बारे में समझना है। आइए बढ़ते हैं यूनिट नंबर सिक्स की तरफ। सिक्स नंबर यूनिट है आपका, इसमें आपको पढ़ना है इंटेलिजेंस के बारे में। इंटेलिजेंस के बारे में आपको पढ़ना है कि नेचर एंड डेफिनेशन क्या है इंटेलिजेंस का, नेचर और डेफिनेशन क्या है, क्या होता है इंटेलिजेंस, यह हमको समझना है। एंड इसके बाद आपको पढ़ना है कॉन्सेप्ट ऑफ आईक्यू, इंटेलिजेंस का कॉन्सेप्ट क्या है, किस कॉन्सेप्ट पे ये चीजें वर्क करती हैं, उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद थ्योरीज ऑफ इंटेलिजेंस पढ़ना है।
थ्योरी क्या है इंटेलिजेंस को लेकर के, कौन-कौन से, अ, कॉन्सेप्ट दिए गए हैं। स्पीयरमैन ने अपनी थ्योरी दिया हुआ है इंटेलिजेंस को लेकर के, इंटेलिजेंस को लेकर के थर्स्टोन ने अपनी, अ, थ्योरी दिया हुआ है, इंटेलिजेंस को लेकर के गिलफोर्ड ने अपनी थ्योरी दिया है, स्टर्नबर्ग ने अपनी थ्योरी दिया है, गार्डनर ने थ्योरी दिया है इंटेलिजेंस का। तो इन सबके अपने अपने थ्योरीज क्या है इंटेलिजेंस को लेकर के, ये सभी लोग इंटेलिजेंस को लेकर के क्या सोचते हैं, इनके द्वारा इंटेलिजेंस को मेजर करने का, आ, मतलब क्या है, इनके द्वारा डेफिनेशन क्या है। तो ये सारा कुछ कॉन्सेप्ट, डेफिनेशन, थ्योरीज, ये सब कुछ हमको इंटेलिजेंस से रिलेटेड पढ़ना है। किसमें, यूनिट नंबर 6 में हमको पूरा प्रॉपर इंटेलिजेंस को समझना है। जब आपको, आ, हम पढ़ाएँगे ना, जब आपको, आ, पूरा Syllabus, Syllabus में आपका चैप्टर जब पढ़ाएँगे ना, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आने वाला है। अब बात करते हैं यूनिट नंबर 7 की। यूनिट नंबर 7 में आपको पढ़ना है पर्सनालिटी के बारे में। पर्सनालिटी क्या होती है इसके बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले पढ़ना है पर्सनालिटी में डेफिनेशन कि what do you mean by personality, personality की डेफिनेशन क्या होती है। उसके बाद इसके डिटर्मिनेट्स क्या है, जो एक दिखाते हैं कि एक पर्सनालिटी के कौन-कौन से क-, चीजें हैं जो डिटरमाइन करती हैं कि ये पर्सनालिटी है, ये पर्सनालिटी है, जो डिफाइन करती है एक तरीके से। तो डिटर्मिनेट्स क्या है और डेफिनेशन क्या है। अप्रोचेस टू पर्सनालिटी क्या है, पर्सनालिटी को लेकर के क्या अप्रोचेस दिए गए हैं उनको समझना है। उसके बाद आपको समझना है ट्रेट अप्रोच, जैसे पर्सनालिटी को लेकर के अप्रोचेस जो है उसमें ट्रेट अप्रोच आता है जिसमें एयरपोर्ट और कैटल की थ्योरी आती है जो ट्रेट अप्रोच है। उसके बाद साइकोडायनेमिक अप्रोच आता है जिसमें फ्रूड की थ्योरी आती है। ह्यूमनिस्टिक अप्रोच आता है जिसमें रॉजर्स और मैस्लो की थ्योरी आती है। तो इन सब की थ्योरी क्या है, इन सबने पर्सनालिटी के बारे में क्या थ्योरी दिया है, वो सारी थ्योरीज को हमको समझना है और किस थ्योरी को हम ज़्यादा महत्व देते हैं उसके बारे में अच्छे से समझना है। तो यूनिट नंबर 7 में बेसिकली आपको टोटल पर्सनालिटी के बारे में बहुत अच्छे तरीके से अवेयर होना है। इसके बाद आता है आपका यूनिट नंबर 8 जिसका नाम है मोटिवेशन। मोटिवेशन में हमको क्या पढ़ना है कि नेचर एंड कॉन्सेप्ट क्या है मोटिवेशन का, कि मोटिवेशन का नेचर क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है। मोटिवेशन हमें किन चीजों से मिलती है, या तो हमारी कोई जरूरत हो और उसको पूरा करने के लिए हमें मोटिवेशन हो, हमारी कोई ड्राइव हो कि यार इसको पा करके रहना है, या तो हमारे कोई इंस्टिंक्ट्स हो, या हमारे हमको कुछ इंसेंटिव दिया जाता हो कि यार ये कर लोगे तो तुम्हें ये मिल जाएगा। जैसे कहते हैं ना बच्चों को कि यार पढ़ाई कर लोगे तो तुम्हें ये मिल जाएगा, तुम 80% या 90% मार्क ले आओगे तो मैं साइकिल दिला देंगे, ये कर देंगे। तो इंसेंटिव कुछ मिलता है तो मोटिवेशन आता है। तो ये सारे मोटिवेशन के फैक्टर्स हो गए। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ मोटिव्स। मोटिव्स के टाइप्स क्या हो सकते हैं? बायोलॉजिकल टाइप हो सकता है एंड सोशल मोटिव्स हो सकते हैं। बायोलॉजिकल कुछ हो सकता है और सोशल मोटिव हो सकते हैं कि हमको ये अचीव करना है सोसाइटी में। अब इसके बाद बात करें इमोशंस की। इमोशंस भी हमें मोटिवेशन देते हैं ना। कोई भी चीज़ के पीछे अगर आपका व्हाई क्लियर है कि हम क्यों कर रहे हैं और व्हाई अगर आपके इमोशंस से जुड़ा हुआ है ना, काम हो जाएगा आपका। तो इमोशंस का नेचर क्या है और टाइप्स क्या है इमोशंस के, ये हमको समझना है। अब इमोशंस के टाइप में एक्सप्रेसि-, अ, एक्सप्रेसिवनेस ऑफ इमोशंस है जिसमें यूनिवर्सल और कल्चर, अ, कल्चरल स्पेसिफिक चीजें आती हैं।
थ्योरीज ऑफ इमोशन में जेम्स लैंज ने एक थ्योरी दिया था, कैनन बॉर्ड ने एक थ्योरी दिया हुआ था, सेप्टर सिंगर ने एक थ्योरी दिया हुआ था। तो इन सब थ्योरीज के बारे में मोटिवेशन को लेकर के, इमोशंस को लेकर के हम समझने वाले हैं यूनिट नंबर 8 में। तो यह है बेसिकली आपका Psychology का Syllabus BA 1st semester का, जिसमें आपको बेसिक साइकोलॉजिकल प्रोसेसेस के बारे में जानना है, जिसमें हमने लगभग लगभग Psychology के हर टर्म्स को जान लिया है। अब 6, अ, में आप देख सकते हो इंटेलिजेंस, पर्सनालिटी, मोटिवेशन, बहुत सारी चीज़ों को हमने समझ लिया। और ये सारी चीज़ें अगर आप समझोगे, आप सोचो आपकी पर्सनालिटी में कितना डेवलपमेंट आएगा, कितनी सारी चीज़ें सीख सकते हो। तो इसको जस्ट एज ए सब्जेक्ट नहीं, अपनी ज़िंदगी समझ करके पढ़िए कि हमको यहाँ से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, हम साइकोलॉजिकली मेंटली स्ट्रांग होंगे इन Subjects को पढ़ करके। तो इसका क्लासेज लगने वाली हैं बहुत जल्द ही, आप लोग, अ, चैनल के साथ जुड़े रहिए, आपको डेफिनेटली चीज़ें देखने को मिलेंगी और, अ, you will learn a lot. अपने फ्रेंड्स में सभी को शेयर कीजिए जिन, जिन्होंने भी ये सब्जेक्ट ले रखा है, और नहीं भी ले रखा है तो Psychology पढ़नी चाहिए यार। ओके, तो आई होप वीडियो तुम्हें पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए हैं तो please visit the channel, if you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। बाय।